Hello friends, welcome back to another doubt की video of this YouTube channel. तो आज के इस डाउट के वीडियो में हम देखने जा रहे हैं JEE Main 2021 का क्वेश्चन है, जो कि क्वेश्चन नंबर 83 है। ये क्वेश्चन है हमारे पास unit and dimension से। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को देख लेते हैं आज की इस वीडियो में। क्वेश्चन क्या कह रहा है पहले पढ़ते हैं। The acceleration due to gravity is found up to an accuracy of 4% on a planet. The energy supplied to a simple pendulum of known mass m, small m, to undertake oscillations of time period capital T is being estimated. If a time period is measured to an accuracy of 3%, the accuracy to which E is known as dash percent. तो यहाँ पे हमें परसेंटेज एरर निकालना है। तो कैसे इस क्वेश्चन को हम करेंगे और क्या-क्या हमारे पास डेटा दे रखा है उसको हम एक बार लिख लेते हैं और अच्छे से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन के सोल्यूशन को। तो देखिए फ्रेंड्स, क्या क्या डेटा हमें क्वेश्चन में दे रखा है उसको सबसे पहले हम लिख लेते हैं। तो हम यहाँ लिख लेते हैं गिवन। गिवन हमारे पास क्या क्या है क्वेश्चन में, तो गिवन है हमारे पास percentage error, percentage error in G हमें क्वेश्चन में दे रखा था, कितना दे रखा था, जिसको हम क्या लिखते हैं, जिसको हम ये लिख देते हैं delta G upon G into में 100। यही तो होता है परसेंटेज एरर। ये हमारे कितना दे रखा था, 4%, ठीक है, ये हमारे पास 4% दे रखा था। दूसरा हमें क्या दे रखा था, percentage error, percentage error in T, capital T, time period में कितना दे रखा था, इसको हम क्या लिखेंगे, delta T upon capital T into 100। और ये हमारे पास कितना था, 3% ये हमें दे रखा था। और हमें क्या पता है, simple pendulum है भाई हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है, simple pendulum. तो simple pendulum के लिए आपको time period का फॉर्मूला पता है, अगर नहीं पता तो आप इस फॉर्मूले को याद कर लेना, लेकिन जब आप इसको यूज करते हैं बहुत बार तो आपको ये याद हो ही जाता है जब ऐसा चम्मा पढ़ते हैं। तो ये होता है हमारे पास time period का फॉर्मूला क्या होता है, T is equals to 2 pi under root of L upon G, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं L की वैल्यू निकालूं, L की अगर मैं यहाँ से वैल्यू निकालता हूँ तो कितनी होगी, T square G upon 4 pi square, यही तो होगी हमारे पास जो L की वैल्यू हो गई। तो ये हमारे पास आ गई L की वैल्यू। अब ये क्यों निकाली है वो आगे इसका रीजन आपको पता चलेगा। अब देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या बात की गई थी, क्वेश्चन में हमसे बात की गई थी एनर्जी के रिलेशन में। तो oscillation, oscillation of simple pendulum हो रहा है, oscillation of simple pendulum, oscillation हो रहा है simple pendulum का। तो यहाँ पे हमारे पास एनर्जी का क्या फॉर्मूला होता है, ये एनर्जी का फॉर्मूला आप जब पढ़ेंगे एस एच एम तो उसमें आपको बताया जाता है एनर्जी का फॉर्मूला होता है m G L theta square upon two. ये एनर्जी का फॉर्मूला होता है, अगर नहीं पता तो आप इसको याद कर लें, ये डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, इसको यहाँ पे आप स्टार कर लें और टी बी आर इसको आप कर लें, मतलब कि टू बी रिमेम्बर्ड, ठीक है। तो इसके बाद अब हमें क्या करना है, हमें डेल्टा ई वाई ई हमें निकालना है। तो अगर मैं यहाँ से लिखूं delta E by E into में हंड्रेड, क्योंकि हमें परसेंटेज एरर निकालना है, तो देखिए मास में तो कोई हमारे पास वेरिएशन है नहीं, तो मास तो हमारे पास कांस्टेंट है, तो इसमें कोई एरर होगा नहीं। जी में हमारे पास एरर दे रखा है, तो ये हो जाएगा delta G upon G into hundred, ठीक है। और थीटा हमारे पास फिक्स एक फिक्स वैल्यू होगी थीटा की भी, तो थीटा भी कोई एरर नहीं होगा। और हमारे पास क्या बचा, एल, तो एल के लिए हम देखेंगे यहाँ से, तो एल के लिए हमारे पास क्या हो जाएगा, एल के अगर हम देखते हैं तो एल में हमारे पास कोई एरर दे नहीं रखा, तो हमने इसलिए एल की वैल्यू निकाली थी टी के और जी के टर्म्स में, तो मैं एल की वैल्यू यहाँ लिख लेता हूँ पहले, तो इधर हो जाएगी एल की वैल्यू, तो यहाँ पे हमारे पास एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, T square G upon four pi square, ठीक है। ये मैंने अभी एरर नहीं लिखा है, यहाँ पर एल की वैल्यू लिखी गई है, ठीक है। अब इसके हम एरर लिख लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से देखिए delta E upon E into में hundred is equals to delta G upon G into hundred. अब यहाँ पर ये प्लस, यहाँ पर ये मल्टीप्लाई था क्योंकि ये वो था, एरर में हमने लिखा नहीं था, एल की वैल्यू पुट की थी। अब इसका अगर हम एरर लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, टू आगे आ जाएगा और डेल्टा टी अपॉन टी हो जाएगा इंटू में हंड्रेड हो जाएगा। और हमें डेल्टा जी बाई जी भी देखना है, क्योंकि देखिए फोर पाई तो हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, तो इसमें कोई एरर नहीं होगा। जी में हमारे पास एरर दे रखा है तो delta G upon G into में हंड्रेड, तो ये दोनों एरर मिलकर टू इंटू हो जाएगा इसका। तो यहाँ से अगर हम देखें, देखिए क्या हो जाएगा, delta E upon E into hundred is equals to, मैं टू कॉमन ले लेता हूँ, देखिए ये और ये दोनों सेम है तो ये वन और वन टू हो जाएंगे, तो मैंने टू कॉमन ले लिया, delta G upon G into hundred plus delta T upon T into hundred, यही तो होगा। अब यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो टू टू, इसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में, देखिए क्या है delta G upon G into hundred, तो हमने ऊपर ही देखा था सबसे पहले, तो हम क्वेश्चन में मैंने कितना फोर परसेंट और डेल्टा टी बाई टी कितना है थ्री परसेंटेज, तो यहाँ से हम वैल्यूज डालनी है बस हमें, तो ये four percent plus of three percentage, तो यहाँ से आएगा फोर चार तीन सात और सात दूनी चौदह, तो ये चौदह परसेंटेज इसका एरर आ जाएगा और यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है। अगर आपको यहाँ पे डाउट है कि भाई ये टू टी कैसे आ गया, टू डेल्टा टी, तो इसका भी इधर हम देख लेते हैं थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन। तो देखिए इधर हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। अगर हमारे पास कोई भी एक यूनिट है एक्स, एक फिजिकल क्वांटिटी जो कि इस तरह से रिप्रेजेंट है, कैपिटल ए की power small A, capital B की पावर स्मॉल बी अपॉन में कैपिटल सी की पावर स्मॉल सी। तो इस तरह से तो अगर हम इसका एरर लिखना चाहें तो delta X upon X into hundred अगर हम देखते हैं तो हंड्रेड तो अगर देखें तो ये परसेंटेज एरर हो जाता है। अगर डेल्टा एक्स अपॉन एक्स देखते हैं तो ये हमारे पास फ्रैक्शनल एरर हो जाता है, ठीक है, या फिर रिलेटिव एरर भी इसको हम कहते हैं। तो यहाँ से देखिए ये क्या हो जाएगा, जो ए है जो इसका पावर है वो आगे आ जाती है और delta A upon A into hundred हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर प्लस हो जाएगा, अब जो भी है, अब इसकी पावर कितनी है बी, तो delta B upon B इंटू में हंड्रेड हो जाएगा। और जो नीचे है डिनोमिनेटर, तो डिनोमिनेटर में भी कुछ फर्क नहीं होता है, यहाँ पे प्लस ही आएगा क्योंकि एरर है, हम चेक कर रहे हैं, एरर की हम बात कर रहे हैं, तो एरर में सब प्लस होता है और सी का मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू में delta C upon C into में हंड्रेड। यहाँ पर कोई भी पावर का फर्क नहीं पड़ता, चाहे पावर नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, चाहे नीचे हो कोई वैल्यू चाहे ऊपर हो, उसमें एरर में आपको सबको क्या करना है, ऐड करना है। तो इस तरह से हमारा ये एक्सप्लेनेशन हो चुका है। तो यहाँ से आपको एक्सप्लेनेशन ये हमारा है कि यहाँ से आप इसको समझ सकते हैं कि हमने ये कैसे लिखा था। देखिए ये वाला जी डेल्टा टी स्क्वायर था और जीता तो टी स्क्वायर को मैंने two delta T upon T कैसे लिखा है, उसका ये आपको एक्सप्लेनेशन है, इसको आप देख सकते हैं अगर आपको नहीं समझ आया था। ये वाला सोल्यूशन आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और कभी भी आपको जरूरत पड़ती है तो आप इसको रेफर कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट बचता है इस क्वेश्चन में तो आप कमेंट पूछ सकते हैं, फिर भी कोई डाउट बचता है तो आप वीडियो को दोबारा से देख लेना और आगे ऐसे ही वीडियोस के लिए आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में अगले डाउट क्वेश्चन के साथ। Till then bye bye.